हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी दो बेहतरीन स्टॉक लेके आऊं जो कल की डेट में आपको इंट्राडे में जोरदार परफॉर्मेंस देने वाले हैं। प्रॉपर टेक्निकल व्यू के अकॉर्डिंग ये दोनों ही स्टॉक आप लोगों को अपडेट किए जा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये ये जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए एक नॉलेजेबल और एक एजुकेशन पर्पज से होने वाला है, ठीक है। और उसी के साथ साथ दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिए हमारा Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया है, जाइए उस चैनल को विजिट करें, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे वहाँ पर आप लोगों के लिए बेहतरीन स्विंग ट्रेड का जो वीडियो है वो अपडेट किया जाता है, ठीक है। और उसी के साथ साथ दोस्तों वहाँ पर टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस वाले जो एजुकेशन पर्पस वाले वीडियो है वो भी अपडेट किए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आज को का जो मार्केट अपडेट है वो आप लोगों को प्रोवाइड कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आज भी मार्केट में गिरावट देखने को मिली। कल मैंने जैसा बोला था कि 18,000 का क्रिटिकल सिचुएशन लेवल वाला जो दोस्तों वो है लेवल वो ब्रेक हुआ है। आज इसने सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये का लेवल भी ब्रेक करके ये क्लोज हुआ है। उसी के साथ साथ देखेंगे खाली पंद्रह स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे, पैंतीस स्टॉक नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें से टॉप गेनर की लिस्ट चेक कर सकते हो और साथ में आप दोस्तों टॉप लूजर की लिस्ट भी देख के चल सकते हो। और साथ में हम आप लोगों को पास्ट परफॉर्मेंस भी हमारा बताने वाले हैं, ठीक है, आज का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों आई ई एक्स, ठीक है, ये स्टॉक हमने कल की डेट में रिकमेंड किया था, ठीक है। तो उसका प्रीवियस क्लोज और कुछ था, ठीक है, और इसकी ओपन भी काफ़ी खतरनाक तरीके से हुआ और हाई भी लगाया। खैर ट्रेडिंग करने वाले ने इसने ट्रेडिंग करी होगी, लेकिन हमारा लेवल इसमें नहीं हो पाया, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर मैं दूसरे स्टॉक की बात करता हूँ, दूसरा स्टॉक था दोस्तों हमारा टाटा मोटर्स। खैर टाटा मोटर्स तो फ्लैट ओपन हुआ और इसमें अच्छी खासी हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली दोस्तों, ठीक है। मतलब ये अच्छा खासा ऊपर गया तो ट्रेडर्स ने अच्छा खासा प्रॉफिट निकाला, मतलब एक लेवल में ट्रेडिंग हुई, एक में नहीं हुई, कोई दिक्कत नहीं। और कमेंट में ये भी देखने को मिल रहा है कि हमारे कल के लेवल फेल हो गए थे। देखिए फेल होती टाइम, लॉस होती टाइम तो आप डेफिनेटली कमेंट कर देते हो, ठीक है, हमको डीमोटिव करने के लिए। लेकिन कभी दोस्तों आप जब हमारे लेवल चल जाते हैं, प्रॉफिट हो जाता है, तब हमें आप ज़रूर कमेंट करके बताएं कि सर आज हमने इतना प्रॉफिट निकाला है आपके लेवल पे, तो हमारा कॉन्फिडेंस और बिल्ड हो और हम आप लोगों के सामने अच्छे अच्छे स्टॉक और लेके आए, ठीक है। तो चलिए जो फर्स्ट स्टॉक है उसके ऊपर चलते हैं जो हमें कल अच्छा खासा परफॉर्मेंस देने वाला है। तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो आप लोगों के लिए जो फर्स्ट स्टॉक है उसका नाम है एशियन पेंट लिमिटेड। लगभग दोस्तों आज इसमें सवा दो परसेंट की तेजी देखने को मिली, बत्तीस सौ पच्चीस रुपये पे स्टॉक क्लोज हुआ। प्रीवियस क्लोज था इकतीस सौ इक्यावन रुपये, स्टॉक ओपन हुआ काफ़ी अच्छी तरीके से, गैप ऑफ ओपनिंग हुआ इकतीस सौ सत्तर रुपये, हाई लगाया बत्तीस सौ उनचालीस रुपये नब्बे पैसे और लो लगाया दोस्तों इकतीस सौ पैंसठ रुपये का, ठीक है। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ trade volume number of share की, तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो लगभग सोलह लाख सोलह हज़ार क्वांटिटी का यहाँ पर वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। साथ में आप बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो देख सकते हो, बहुत अच्छा है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हो इस स्टॉक में दोस्तों आज का डिलीवरी पैटर्न वो भी बहुत इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है। और साथ में अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों स्टॉक के डिलीवरी क्वांटिटी की, तो करीबन छः लाख बत्तीस हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। तो देखा जाए दोस्तों तो एशियन पेंट का परफॉर्मेंस हमें आज अच्छी तरीके से देखने को मिला है। चलिए इसके टेक्निकल व्यू पे चलते हैं, कल के लिए क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों एशियन पेंट का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों को सामने ओपन किया है। अब 15 मिनट का कैंडल चार्ट है। अब देखिए हम इसको बाय करेंगे या सेल करेंगे वो मैं आपको रीजन से फाइंड करता हूँ। देखिए सबसे पहले अच्छा खासा ट्रेंड बना हुआ था, ट्रेंड बिगड़ा, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हुआ, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया। अब देखिए मतलब अगर देखा जाए तो ये इसके लिए एक इंपॉर्टेंट जोन बन चुका था, ठीक है, क्योंकि आप अगर देखेंगे तो वहीं पर मोमेंटम हुआ, ठीक है। उसके बाद ये फिर ऊपर गया, अब ऊपर तो चले गया लेकिन दोस्तों इसने उस ऊपर के लेवल को एक बार में क्रॉस नहीं किया। अगर मैं इसको जूम करके आप लोगों को दिखाता हूँ थोड़े बड़े पैटर्न में, तो आप देखिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, मतलब दोस्तों हाँ सस्टेन किया हम इसको बोल सकते हैं। ये सस्टेन करना बहुत अच्छी बात होती है। अगर आपने देख लिया, आपने अच्छा ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन ढूंढ लिया दोस्तों, और मान लीजिए वहाँ पर प्राइस अगर अब आपने यहाँ पर अगर एक गलती भी कर ली कि चलो ठीक है मैं यहाँ पर स्टॉक को सेल कर देता हूँ, ठीक है, अगर यहाँ पर प्राइस सस्टेन हो गया तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर भाग सकता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इंपॉर्टेंट लेवल पे प्राइस सस्टेन कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर वही कंडीशन हमें देखने को मिली, इंपॉर्टेंट लेवल था, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो पीछे से हमने प्रीवियस से भी आपको दिखाया, तो ये इंपॉर्टेंट लेवल था, यहाँ पर प्राइस सस्टेन हुआ। अब यहाँ पर किसी ने इस पोजीशन को देख के कि यहाँ पर स्टॉक फेल हुआ था, यहाँ पर भी होगा, ठीक है, तो उसने अच्छा खासा यहाँ पर अपना एसएल ट्रिगर किया होगा, ठीक है, जो उसका लगा होगा, ठीक है, ऊपर की साइड में। और यहाँ पर आप देख सकते हो क्या देखने को मिला, टाइम स्पेंड किया, एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला स्टॉक में, एक अच्छा खासा अपसाइड का मोमेंट। अपसाइड के मोमेंट के बाद अगर मैं देखता हूं दोस्तों तो उसके बाद इसमें थोड़ी सी फ्लैटनेस आ गई। मतलब दोस्तों मार्केट का भी रीज़न है कि वो एक रेंज में ट्रेड करता है, मतलब उसको आज पता है कि मुझे आज इतना ही मोमेंट करना है, स्टॉक को भी पता है आज मुझे इतना ही मूवमेंट करना है, फिर वो क्या हो जाता है, साइडवेज हो जाता है। अगर वो साइडवेज हुआ दोस्तों तो उसकी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें कल की डेट में देखने को मिल सकती है, मतलब उसमें एक अपसाइड का। क्यों? क्योंकि ट्रेडर्स उसमें ए, मतलब पोजीशन बना के बैठ जाते हैं, लेकिन जो इंटरेक्शन, ठीक है, जो इन्फ्लेक्शन, जो वॉल्यूम की कंडीशन है वो कल की डेट में हमें फिर से देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो यही कारण दोस्तों लगभग 2 से 3 इसमें रीज़न है जिसके कारण हम आप लोगों को ये स्टॉक रिकमेंड कर रहे हैं। हम इस स्टॉक को बाय करेंगे दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ट्रेंड भी यहाँ पर अच्छा हुआ, इंपॉर्टेंट जोन को भी क्रॉस किया, अब यहाँ पर टाइम स्पेंड किया, ठीक है, और जो कल के डेट में मोमेंटम होगा वो और इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगा एशियन पेंट के तरफ से। चलिए तो जो लेवल से वो अपडेट कर देता हूँ।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों एशियन पेंट का लेवल आपको अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है। कल की डेट में जब हम स्टॉक को बाय करेंगे तो बत्तीस सौ चालीस रुपये के लेवल से बाय करेंगे दोस्तों, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट जोन रहने वाला है। टारगेट की अगर मैं बात करता हूं तो बत्तीस सौ साठ, बीस पॉइंट का टारगेट लेके चलेगा। हाँ, पंद्रह से बीस पॉइंट का टारगेट आराम से हमें मिल जाएगा, ठीक है। और एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी भी दे रहा है बाइंग, क्योंकि काफ़ी कंफर्मेशन के बाद ही हम ये स्टॉक आप लोगों को रिकमेंड कर रहे हैं। और एक और पॉइंट अपडेट करना चाहूँगा मैं दोस्तों, ये पॉइंट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है हमारा Profit guru का एफ एंड ओ कॉल का TELEGRAM चैनल, ठीक है। आज की डेट में आप देख सकते हो हमने अपोलो हॉस्पिटल का कॉल बाय करवाया था 5300 का, ठीक है, 110 से 120 का टारगेट हुआ था। सडनली ज़्यादा समय भी नहीं लगा, दो मिनट के अंदर अंदर दोस्तों उसने, ठीक है, एक सौ दस रुपये से एक सौ छियासठ रुपये का हाई लगा दिया। ये अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट देखने को मिला। अगर ट्रेडर्स ने कहीं पर भी पोजीशन बनाया होगा ना, उसने प्रॉफिट निकाला होगा। अगर मेरा दस पॉइंट का टारगेट भी डन हो रहा है ना दोस्तों, तो एक सौ पच्चीस शेयर का लॉट साइज है, ठीक है। और मेरे को यहाँ पर लगभग दस पॉइंट का प्रॉफिट हुआ ना, तो मेरे को बारह सौ पचास रुपये का प्रॉफिट हुआ है। इन्वेस्टमेंट लगा दोस्तों मात्र बारह तेरह हज़ार रुपये का, ठीक है। फिर भी दोस्तों हमने सेकंड टाइम ये सोचा कि चलो ठीक है, कोई ना ट्रेडिंग नहीं कर पाया, तो नौ बज के इक्कीस मिनट पे फिर हमने पाँच हज़ार पाँच सौ का कॉल बाय करवाया है, एक सौ बीस रुपये से एक सौ तीस का टारगेट दिया, आप खुद देख सकते हो। और सडनली उसमें भी इतना शानदार मूवमेंट हुआ कि दोस्तों नौ बज के तेईस मिनट में एक सौ पच्चीस का हाई लगाया, ठीक है। उसके बाद नौ बज के चौबीस मिनट पे एक सौ अट्ठाईस रुपये का हाई लगाया। फिर मैंने बूम बूम करके अपडेट किया कि यहाँ पर प्रॉफिट प्रॉफिट हो रहा है। और उसके बाद दोस्तों सडनली स्टॉक ने, मतलब जो हमारे कॉल ने नौ बज के अट्ठाईस मिनट पे हमारा टारगेट दे दिया। मतलब दोनों पोजीशन पे अगर कोई भी ट्रेडर्स ने काम किया होगा तो पच्चीस सौ रुपये का प्रॉफिट दोस्तों उसने ले गया होगा दोस्तों आराम से पंद्रह हज़ार रुपये के इन्वेस्टमेंट के अंदर अंदर। और हमारे दोस्तों ये कॉल यहीं पर नहीं रुके, क्योंकि स्टॉक तेरह परसेंट भागा, तेरह परसेंट स्टॉक भागा है अपोलो हॉस्पिटल। इन कॉल को आप चेक कर सकते हो, ये सब ने लगभग दो दो सौ तीन तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट किया, ठीक है। और वहीं पर हमारे प्रीमियम टेलीग्राम के जो मेंबर्स है दोस्तों, उन्होंने तो आज बहुत अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट निकाला। आप देख सकते हो पाँच हज़ार सात सौ रुपये का प्रॉफिट निकाला, लगभग सात कॉल हमने यहाँ पर प्रोवाइड किए थे। आप देख सकते हो हर में टारगेट हिट हुआ, ठीक है, जो हमारे लिए काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और हमारा यही कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है। तो अभी तक आप लोग हमारे profit guru F and O call के TELEGRAM चैनल में ज्वाइन नहीं हुए, जाके ज्वाइन हुई है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब एसएल अपडेट करता हूं मैं दोस्तों। इसका एसएल रहने वाला है आप लोगों के लिए यहाँ पर बत्तीस सौ तीस रुपये का, ठीक है। दस पॉइंट का एसएल है, बीस पॉइंट का टारगेट है, ठीक है। इस हिसाब से आप एशियन पेंट में पोजीशन बनाइएगा। चलिए सेकंड स्टॉक के ऊपर चलते हैं दोस्तों। सेकंड स्टॉक है हमारा माइंडट्री लिमिटेड। माइंडट्री की अगर मैं बात करता हूं तो आधे परसेंट की तेजी के साथ ये स्टॉक चार हज़ार नौ सौ बयासी रुपये पे ओपन हुआ। इसका प्रीवियस क्लोज चार हज़ार नौ सौ अट्ठावन का था, ठीक है। ओपन हुआ गैप डाउन चार हज़ार नौ सौ पचास, हाई लगाया पाँच हज़ार अठारह रुपये, लो लगाया चार हज़ार आठ सौ अट्ठासी, मतलब लगभग दोस्तों एक सौ बीस पॉइंट स्टॉक अपने हाई से नीचे आया, ठीक है। और उसी के बाद अगर आप देखेंगे दोस्तों तो स्टॉक का जो वॉल्यूम कंडीशन है वो नौ लाख दस हज़ार क्वांटिटी का देखने को मिल रहा है, साथ में बावन बिक का ही बावन बिक का लो, बहुत इंटरेस्टिंग है। और आज का डिलीवरी पैटर्न आप चेक कर सकते हो कितना देखने को मिल रहा है, लगभग अड़तीस परसेंट का क्वांटिटी देखेंगे तो तीन लाख छियालीस हज़ार क्वांटिटी देखने को मिल रही है। तो देखा जाए दोस्तों तो माइंड ट्री का परफॉर्मेंस अच्छा खासा देखने को मिला है आज के मार्केट में। चलिए इसके टेक्निकल व्यू पे चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों माइंड ट्री का चार्ट पैटर्न मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है, ठीक है। पंद्रह मिनट का कैंडल चार्ट है। अब बारह तारीख से लेकर सत्रह तारीख का चार्ट हम एनालिसिस कर रहे हैं। अब देखिए इसमें एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट देखने को मिल रहा है, सपोर्ट लेवल, ठीक है। ये सपोर्ट लेवल देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, जैसे कि ये ब्रेक हुआ तो रिजेक्शन भी बना, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर देखिए यहाँ पर टेस्ट हुआ, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर टेस्ट हुआ, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर टेस्ट किया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर देखिए, मतलब दोस्तों ये सपोर्ट को जितनी बार स्टॉक ने छुआ है वो ऊपर जाने की कोशिश किया है। उसी के बाद अगर आप देखेंगे तो ये एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन लेवल पे क्लोज हुआ है, क्योंकि यहाँ पर भी वही रिजेक्शन पे दोस्तों इसने टेस्ट किया था, यहाँ पर भी टेस्टिंग किया, यहाँ पर भी टेस्टिंग किया, अब यहाँ पर भी। तो क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जिस प्रकार से इसका मोमेंटम हमें देखने को मिला, ठीक है, यहाँ पर, तो ये क्या इस प्रकार से मोमेंटम हमें दिखा सकता है, क्या ये लेवल हमें कल ब्रेक कर सकता है? तो दोस्तों हाँ, क्योंकि जो इसका वॉल्यूम का कंडीशन है वो बहुत अच्छी तरीके से हमें एक ही जगह पे देखने को मिल रहा है। और खास करके जो हमारा ब्लूमबर्ग बैंक का दोस्तों जो इंडिकेटर लगा हुआ है एकदम उसके टॉप है, मतलब एकदम पोजीशन पे जाके वो क्लोज हुआ है, जो एक इंपॉर्टेंट रहता है। देखिए यहाँ पर ब्रेक नहीं कर पाया, यहाँ पर भी नहीं कर पाया, लेकिन मार्केट क्लोज हो गया। हो सकता है कि कल की डेट में ये ब्रेक कर दे, यहाँ पर जैसा उसने करा था, और उसके बाद फिर ये फॉल दिखा दे, क्योंकि यहाँ पर भी दिखाया था। तो हम यहाँ पर अपॉर्चुनिटी लेंगे, क्योंकि यहाँ पर तो बाद में मिलेंगी, कोई भरोसा नहीं कि मार्केट का डायरेक्शन क्या मिल जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपॉर्चुनिटी लेंगे, ठीक है। तो दो से तीन बार यहाँ पर भी कंफर्मेशन हुआ, क्योंकि सपोर्ट का सहारा यहाँ पर भी लिया, मोमेंटम अपसाइड का देखने को इस प्रकार से मिला, ठीक है। तो चलिए जो लेवल से वो अपडेट कर देता हूँ। तो प्रॉपर तरीके से माइंडट्री के लेवल को नोट करिएगा। जब कल की डेट में हम स्टॉक को बाय करेंगे तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता देता हूं, फिक्स पाँच हज़ार रुपये के लेवल से बाय करेंगे, ठीक है। टारगेट की अगर मैं बात करता हूं तो आराम से आप दोस्तों पाँच हज़ार, पाँच हज़ार तीस का टारगेट लीजिएगा, मतलब कितना, तीस पॉइंट का टारगेट लेके चलिएगा, ठीक है। एसएल की अगर मैं बात करता हूँ चार हज़ार नौ सौ पचासी, मतलब आप पंद्रह पॉइंट का एसएल रखिएगा, तीस पॉइंट का टारगेट रखिएगा, ठीक है। तो ये है माइंडट्री का लेवल। माइंडट्री और एशियन पेंट, इन दोनों स्टॉक को इस प्रकार से पोजीशन बनाइएगा कि हमारा ओपिनियन हमने आपके साथ शेयर किया, आप खुद से भी अपना टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस करो, देन उसके बाद जाके इसमें पोजीशन जरूर बनाओ। तो ये दो बेहतरीन टिप्स है कल के लिए जो आपको जोरदार परफॉर्मेंस देने वाली है INTRADAY में। तो ये दो बेहतरीन टिप्स, ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार का अपडेट लाते रहते हैं। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा। तो थैंक यू दोस्तों।